नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में आज की डिक्टेशन प्रारम होने वाली है डिक्टेशन प्रारम होगी 5 सेकंड में अगर अभी तक आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को क्योंकि जल्द ही हम स्टार्ट होगी 5 सेकंड में महात्मा गांधी के विचार दर्शन और संदेश वर्तमान के लिए बहुत सार्थक हैं हमें कहना चाहिए की वे ही तो एक धनात्मक तत्व हैं जो की आधुनिक सभ्यता को सर्वनास से बचा सकते हैं स्थाई मान्यताएं जैसे स्वा से पूर्व सेवा संचै से पूर्व त्याग और दूसरों के लिए चिंता बहुत तेजी से समाप्त होती जा रही है और उनका स्थान स्वार्थ परता लालच अवसरवाद धोखा चाला की और जूट के द्वारा लिया जा रहा है इन सबने द्वन्दों और संघर्षों को जन्म दिया है और सहिश्नुता तथा मानव प्रेम के उच्च आदर्ष कमजोड पड़ते जा रहे हैं इस भयावह तस्वीर को पूर्ण करने के लिए सस्त्री करण के लिए अनन्त होड हुई है युद्ध के विनासकारी सस्त्र मानव जाती के अस्तित्व के लिए ही खत्रा बने हुए है बड़े पैमाने पर विनाश की नई और नई तकनीकी का विकास किया जा रहा है कानून की सभी प्रणालियों, करारों, संधियों एवं गड़ बंधनों को मानविय मेल जोल और सांती स्थापित करने में सफलता नहीं मिली है इस प्रकार के वातावरण में गांधी वाधी एक आसा की किरण प्रस्तुत करता है गांधी जी के मूल्य एवं सिध्धान्त आदर्श और उब्देश मानवता को आंतरिक वाहिय अमर सांती की मंजिल तक पहुँचने के लिए दिशाप्रदान करते हैं सत्य के सांत गांधी जी के प्रयोगों के उनके इस विश्वास को पक्का कर दिया था कि सत्य की सदय विजय होती है और सही रास्ता सत्य का रास्ता ही है आज मानवता की मुक्ती सत्य का रास्ता अपनाने से ही है गांधी जी सत्य को इस्वर का ट्रयाय मानते थे उनका इस्वर में पूरा विश्वास था जिसका वर्णन उन्होंने इस प्रकार किया की इस्वर एक अद्रिश्य सक्ती है जिसका अस्तित्व है इस्वर में विश्वास और सत्य का अनुसरण मानता को सर्वनास से बचा सकते है इस्वर और सत्य से घनिष्ट रूप से संबध गांधी जी का अहिंसा में विश्वास है वास्तों में अहिंसा गांधी दर्शन का आधार स्तंभ है अहिंसा का सत्य से बहुत गहरा संबंध है हिंसा असत्य है क्योंकि यह जीवन की एकता की विनाशनी है और हिंसा का रास्ता बड़े खत्रों से भरा हुआ है सांती दुनिया में तभी स्थापित की जा सकती है जब हम अहिंसा का अनुसरण करे गांधी जी अहिंशक युद्धा थे वे स्वयंग दुख एवं बलिदान झेल कर विरोध के विरुध संघर्ष करते थे उनका लक्ष विरोधी के ह्रदय परिवर्तन का होता था स्टॉप